दोस्तों आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel UnBoxing Time पर। तो इस वीडियो के अंदर आज मैं कंपैरिजन करने वाला हूं, ये जो Ambrane का 10000 mAh का POWERBANK है इसको हम कंपेयर करेंगे फ्लिपकार्ट के 10000 mAh POWERBANK के साथ। दोनों ही made in India power bank है, दोनों ही मेड इन इंडिया में बनते हैं, दोनों की कैपेसिटी भी 10000 mAh की है और दोनों का जो प्राइस है वो भी लगभग एक ही जैसे 400-500 रुपये में ईजिली आपको दोनों फ्लिपकार्ट पर मिल जाएंगे। तो ऐसे में अगर आप दोनों में से कंफ्यूज हैं कि दोनों में से आप सभी को कौन सा लेना चाहिए, किसकी बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है, किसमें आपको ज़्यादा फीचर देखने को मिल जाएंगे, तो ऐसे में इस वीडियो को आज आप पूरा देख लीजिए। वीडियो के अंदर मैंने इन दोनों को अच्छी तरीके से कंपेयर कराएं तो आप सभी को अच्छा खासा आइडिया हो जाएगा कि दोनों में से आप सभी के लिए बेस्ट कौन सा है। वैसे मैं वीडियो के लास्ट में आप सभी को बता दूंगा कि दोनों में से Best Powerbank कौन सा है। मैंने अच्छी तरीके से टेस्ट किया है, दोनों की चार्जिंग टाइम को मैंने टेस्ट किया है, कितनी देर में ये कितने फ़ोन को चार्ज कर देते हैं, ये खुद कितनी देर में चार्ज हो जाते हैं, बिल्ड क्वालिटी किसकी अच्छी है, फीचर किस में ज़्यादा है, वो सब कुछ मैंने इस वीडियो के अंदर आप सभी को बता दिया है। तो अगर आप इसका फुल कंपेरिजन देखना चाहते हैं तो चलिए अब जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट। दोस्तों ये देख सकते हैं, ये रहे हमारे दोनों POWERBANK के बॉक्स, ये हमारा Ambrane वाला, ये हमारा फ्लिपकार्ट वाला है। जो Ambrane वाला है ये थोड़ा कलरफुल इसका बॉक्स है और ये जो फ्लिपकार्ट वाला है इसका मतलब बॉक्स काफ़ी सिंपल सा रखा गया है। Ambrane वाले के ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हैं ऊपर की साइड काफ़ी बड़े लेटर में मेड इन इंडिया लिखा गया है, जबकि ये जो फ्लिपकार्ट वाला है पीछे की साइड यहाँ पर छोटे में मेड इन इंडिया लिखा गया है। तो दोनों ही मेड इन इंडिया है। अगर मैं बॉक्स के पीछे आपको Ambrane वाले की दिखाऊँ तो यहाँ पर काफ़ी सारी डिटेल वगैरह दी गई है, जैसे यहाँ पर दस हज़ार एम एच की कैपेसिटी की बात की गई है, डुअल यूएसबी आउटपुट की बात की गई है, ड्यूरेबल पॉलीमर बैटरी की बात की गई है, एलईडी चार्जिंग इंडिकेटर की बात की गई है, स्मार्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी है और 2.4 एम्पियर का इसमें आपको यूएसबी चार्जिंग आउटपुट देखने को मिल जाएगा। साथ ही में यहाँ पर आप देख सकते हैं चार्जिंग टाइम भी यहाँ पर बताया गया जो कि 5 से 7 घंटे इसे चार्ज होने में लग जाएंगे और आपको इस पर 6 महीने की वारंटी मिल जाती है, यानी 180 डेज की वारंटी आपको देखने को मिल जाती है। बॉक्स के ऊपर अगर मैं इसकी एमआरपी की बात करूं तो चौदह सौ निन्यानवे रुपये लिखा गया है, जबकि ये जो हमारा फ्लिपकार्ट वाला है इसके बॉक्स के ऊपर भी इसकी एमआरपी यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके ऊपर भी चौदह सौ निन्यानवे रुपये एमआरपी लिखी गई है। तो दोनों के ऊपर एमआरपी सेम लिखी गई है क्योंकि दोनों एक ही कीमत में आप सभी को देखने को मिलते हैं। दोनों ही आप सभी को चार सौ पाँच सौ रुपये में ईजिली आपको फ्लिपकार्ट पे मिल जाएंगे। तो चलिए अब जल्दी से दोनों बॉक्स को मैं ओपन कर लेता हूं और आप सभी को दिखाता हूं बॉक्स के अंदर आप सभी को क्या सब कंटेंट देखने को मिल जाएगा, साथ ही में किसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है और किसमें आपको ज्यादा फीचर देखने को मिल जाते हैं। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर मैंने Ambrane वाले बॉक्स को यहाँ पर ओपन कर लिया है। बॉक्स में आप सभी को Ambrane वाले में थैंक यू फॉर चूजिंग का एक कार्ड मिल जाएगा। इसके अलावा आप सभी को एक यूजर मैनुअल मिल जाएगा और यहाँ पर आप सभी को इस प्रकार का एक बॉक्स मिल जाएगा जिसके अंदर हमारा POWERBANK है और साथ ही में जो भी इसके अंदर कंटेंट है वो आप सभी को देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं आप सभी को इस टाइप का एक पाउच मिल जाएगा। इसके अलावा हमारा यहाँ पर मेन POWERBANK है जिसे मैंने Blue कलर में मंगवाया है और साथ ही में आप सभी को एक चार्जिंग केबल भी देखने को मिल जाएगी। मैं दूसरी साइड से यहाँ पर निकाल लेता हूँ।
इस टाइप का आप सभी को एक चार्जिंग केबल भी देखने को मिल जाएगा जो कि फ्लैट केबल है। इसके अलावा यहाँ पर आप सभी को इसमें दूसरा तीसरा कोई भी आइटम देखने को नहीं मिलेगा। तो ये सारा सामान हमें Ambrane वाले में देखने को मिल जाता है। तो चलिए अब हम फ्लिपकार्ट वाले को ओपन कर लेते हैं। दोस्तों जैसे ही मैंने फ्लिपकार्ट वाले को ओपन किया तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर भी आप सभी को इस प्रकार का एक बॉक्स मिल जाएगा। ये हमारा POWERBANK है, साथ ही में आप सभी को इस प्रकार का एक यूज़र मैनुअल मिल जाएगा और चार्जिंग केबल इसके अंदर है, है इसके अंदर चार्जिंग केबल यहाँ पर दी गई है। आपको मैं दिखा देता हूँ, इस प्रकार का आप सभी को चार्जिंग केबल देखने को मिल जाएगा। तो ये सारा सामान हमें फ्लिपकार्ट वाले में देखने को मिल जाता है। तो ये है इसका यूज़र मैनुअल, जहाँ पर दस हज़ार एम एच की बात की गई है, सारी चीज़ें लिखी गई है। इसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका जो चार्जिंग केबल है, इसकी चार्जिंग केबल की क्वालिटी भी अच्छी है। और ये है हमारा मेन POWERBANK जिसे मैंने ब्लैक कलर में मंगवाया है। दोस्तों दोनों की जो मतलब क्वालिटी है वो प्लास्टिक में ही आता है, मेटल वगैरह में नहीं है, दोनों की क्वालिटी प्लास्टिक में है। तो चलिए बात कर लेते हैं दोनों POWERBANK की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहे हमारे दोनों POWERBANK. इस पाउच को मैं साइड में रख देता हूँ। वैसे पाउच की क्वालिटी ठीक ठाक है, वैसे कौन POWERBANK को पाउच वगैरह में रखता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है हमारा Ambrane वाला और ये है हमारा फ्लिपकार्ट वाला। दोनों की चार्जिंग केबल की क्वालिटी अच्छी है, बस Ambrane वाले में आपको फ्लैट केबल मिल जाता है और इसमें आपको इस टाइप का ये जो नॉर्मल सा केबल है वो देखने को मिलता है। दोनों की केबल की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, मतलब टिकाऊ क्वालिटी है इनकी। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रहे हमारे दोनों POWERBANK। अगर मैं बात करूँ Ambrane वाले की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको डुअल फिनिश देखने को मिल जाता है। ऊपर की साइड आपको यहाँ पर टेक्सचर फिनिश मिल जाएगा और नीचे की साइड यहाँ पर आपको प्लेन मिल जाएगा। यहाँ पर दस हज़ार एम एच POWERBANK लिखा गया है, साथ ही में चार एल ई डी यहाँ पर दी गई है और साइड में यहाँ पर बटन दिया गया है। जैसे ही मैं इस बटन को ऑन करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये एल ई डी ऑन हो जाते हैं। तो अगर मैं बात करूँ फ्लिपकार्ट वाले की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आप सभी को इस टाइप का पैटर्न वाला यहाँ पर टेक्सचर देखने को मिल जाता है। दोनों ही प्लास्टिक क्वालिटी की है, दोनों ही यहाँ पर आप देख सकते हैं एक ही जैसी प्लास्टिक क्वालिटी है। फ्लिपकार्ट वाले में आप सभी को इस तरह बटन देखने को मिल जाएगा। जैसे ही आप बटन को टैप करेंगे तो यहाँ पर इस साइड यहाँ पर एलईडी जो लाइट है वो दी गई है, यहाँ से आप देख सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि दोनों POWERBANK में आप सभी को कौन कौन से पोर्ट देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं बात करूं Ambrane वाले की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको डुअल यूएसबी का पोर्ट मिल जाता है, साथ ही यहाँ पर एक आप सभी को सिंगल माइक्रो यूएसबी का पोर्ट देखने को मिलता है। यहाँ पर सी टाइप का कोई भी पोर्ट नहीं दिया गया है। अगर मैं बात करूँ फ्लिपकार्ट के POWERBANK की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें आपको डुअल यूएसबी सपोर्ट तो मिल ही जाता है, साथ ही में यहाँ पर आपको माइक्रो यूएसबी और टाइप सी पोर्ट भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है, जो कि आप सभी को Ambrane वाले में देखने को नहीं मिलता। तो चलिए अब दोनों POWERBANK से मैं अपने फोन को आप सभी को चार्ज करके दिखा देता हूं कि किस तरीके से ये हमारे फोन को चार्ज करते हैं। और दोनों ही POWERBANK को चार्ज होने में सेम ही टाइम लगता है और सेम ही कैपेसिटी से ये आपके फोन को चार्ज करेंगे। यानी अगर आपके पास एक चार हज़ार एम एच बैटरी वाला फोन है तो ये आपके फ़ोन को तकरीबन दो बार आसानी से चार्ज कर देंगे। तो चलिए अब जल्दी से मैं अपने फ़ोन को चार्ज करके दोनों POWERBANK से देख लेता हूँ। तो सबसे पहले चलिए यहाँ पर मैं अपने फ्लिपकार्ट वाले POWERBANK से अपने फ़ोन को यहाँ पर चार्ज कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने केबल को यहाँ पर लगा दिया है। चलिए अपने फ़ोन से यहाँ पर कनेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मेरा फ़ोन है यहाँ पर चार्ज होना स्टार्ट हो चुका है और ये Fast Charging को सपोर्ट करता है। यानी अगर आपका फ़ोन Fast Charging को सपोर्ट करता है तो दोनों ही POWERBANK में आप सभी को बारह वाट का Fast Charging का सपोर्ट मिल जाता है। तो चलिए अब मैं आपको अपने Ambrane वाले POWERBANK से अपने फ़ोन को चार्ज करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने केबल लगा दिया है। चलिए अपने फ़ोन के साथ यहाँ पर हम कनेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो मेरा फ़ोन है यहाँ पर चार्ज होना स्टार्ट हो चुका है। तो इस तरीके से आप अपने दोनों POWERBANK से अपने फ़ोन को ईजिली चार्ज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आप सभी को एक और चीज़ दिखाना चाहूँगा, दोनों ही POWERBANK में आप सभी को एक ही जैसा यहाँ पर बटन सपोर्ट मिल जाता है। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं अभी लाइट जल रही है, जैसे ही मैं इस बटन को दो बार प्रेस करूँगा तो ये जो लाइट है बंद हो जाता है। तो इसमें भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर हमारी जो लाइट है जल चुकी है। अब मैं यहाँ पर अगर दो बार टैप करता हूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो लाइट है बंद हो जाता है। तो दोनों ही POWERBANK में दोस्तों एक ही जैसे आपको फीचर देखने को मिलते हैं, बस ये जो फ्लिपकार्ट वाला है इसमें आपको टाइप सी का पोर्ट एक्स्ट्रा देखने को मिल जाता है। दोनों की बिल्ड क्वालिटी एक ही जैसी है, दोनों की बिल्ड क्वालिटी अच्छी है। लेकिन मैं आप सभी को कहूंगा कि अगर आप 400-500 रुपये खर्च कर रहे हैं, दस हज़ार एम एच का POWERBANK लेने वाले हैं, तो ऐसे में ये फ्लिपकार्ट का आप ले सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको फ्यूचरिस्टिक टाइप सी पोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो आप दोनों में से वैसे ले कोई सा भी सकते हैं, लेकिन मुझे ये ज़्यादा पसंद आया। इसकी बिल्ड और फिनिशिंग इससे थोड़ी सी अच्छी है, साथ ही में फीचर भी इसमें अच्छा है। तो बस दोस्तों यही दोनों का कंपैरिजन था। I hope आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, साथ ही में चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.